हे गाइस, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Anil ambani जी के बारे में। देखिए, Anil ambani जी के बारे में अगर आप डिस्कस करते हैं किसी भी स्टॉक के बारे में तो लगभग दो रुपये के आसपास ही मिलेगा। सारे स्टॉक्स लगभग दो रुपये के आसपास मिलेगा। और मंडे को कल कुछ बड़ा हलचल होने वाला, और क्या हलचल होने वाला है, अगर आपने बाय किया है तो भी समझ लीजिए, अगर आपने सेल किया है तो भी समझ लीजिए। अगर आप सेल करना चाहते हो, आपके पास है तो भी ये आपको समझना ज़रूरी होगा। तो सबसे पहले हम स्टॉक का नाम मैं आप लोग को बता देना चाहता हूँ, Reliance naval and engineering limited. अगर आप यहाँ पर देखोगे तो लगभग ये स्टॉक का जो लोअर लेवल था वन रुपीज़ के आसपास था, वन रुपीज़ के आसपास ये डीप जा चुका था, बहुत नीचे। और उसके बाद फिर देखिए अपर सर्किट, अपर सर्किट जो मारना स्टार्ट किया, फिर यहाँ पर रुका, फिर लोगों को कंफ्यूज करने के बाद फिर यहाँ से ऊपर जाने की कोशिश की और ये लगभग वन रुपीज़ का स्टॉक फोर रुपीज़ को टच कर चुका था, फोर रुपीज़ को ये टच कर चुका था। और लोगों ने यहाँ पर काफ़ी अच्छा पैसा बनाया होगा, या बहुत सारे लोग तो कंफ्यूज भी होंगे। लेकिन अब जो खबर आ रही है ये मंडे को आप लोगों को नज़र रखने वाली चीज़ है। यहाँ पर देख सकते हैं लगभग एक दिन पहले की ये खबर जहाँ पर आपको बताई जा रही है, ministry of defence cancel Reliance naval engineering limited two thousand five hundred का हंड्रेड करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट है। अब देखिए बहुत सारे लोग ये भी पूछेंगे कि भाई ये तो केवल एक ही स्टॉक है, इस पे इतना ज़्यादा ध्यान देने वाली क्या बात है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ रिलायंस के पास टोटल बहुत सारे कंपनी हैं, सिक्स या सेवन है टोटल। तो सिक्स या सेवन में से हो सकता है कि आप लोगों ने कोई भी कंपनी खरीद रखा होगा, कोई भी कंपनी आप लोगों ने खरीद रखा होगा। तो ये जो कॉन्ट्रैक्ट आप लोगों को कैंसिल होते हुए दिख रहा ना, इसका वजह से सारे स्टॉक्स पे नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिलेगा। मतलब आपने खरीदा तो मुझे लगता है वन वीक तक यहाँ पर जो है लगभग माइनस फाइव परसेंट या फोर परसेंट का लोअर सर्किट ही चलने वाला है। क्योंकि मैं आपको बता देना चाहता हूँ Reliance infra, Reliance capital, Reliance power, Reliance communication और रिलायंस नेवल और, और भी हैं, दो चार हैं। तो इसी तरीके से सारे कंपनी में आप लोगों को नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिलेंगे। और ये क्यों कैंसिल किया गया है, क्योंकि यहाँ पर जो है डीले किया गया था। भाई डीले के वजह से डिलीवरी में यहाँ पर आपको कैंसिल कर दिया गया ही पूरा कॉन्ट्रैक्ट, क्योंकि एक उम्मीद थी कि एक रुपये का शेयर जो है फोर रुपीज़ हो चुका है, वन रुपीज़ का स्टॉक फोर रुपीज़ तक पहुंच चुका है, ऊपर से कंपनी के पास कॉन्ट्रैक्ट भी है, तो हो सकता है कि धीरे-धीरे यहाँ से निकलने की उम्मीद, तो जो एक होता है ना, एक थोड़ा सा यहाँ उम्मीद देखने को मिलता है। अब देखिए मैं आपको जो भी बोलूँगा आप बेस्ड ऑन इमेजिनेशन मत कीजिएगा, बेस्ड ऑन स्टडी के हिसाब से कीजिएगा। क्योंकि अगर बेस्ड ऑन इमेजिनेशन करोगे कि आरकॉम जो है लगभग वन रुपीज़ का स्टॉक आने वाले दिनों में हो सकता है कि पचास रुपये बन जाए, तो ये बेस्ड ऑन इमेजिनेशन है जो कि बिल्कुल गलत है। इमेजिन तो कोई कुछ भी कर सकता है, आप पचास रुपये ही क्यों इमेजिन कर रहे हो, आप फाइव हंड्रेड रुपीज़ भी आप इमेजिन कर सकते हो। लेकिन अगर बेस्ड ऑन स्टडी करोगे तो एक रुपये का शेयर इतनी भी ताकत नहीं है कि ये लगभग पाँच रुपये बन पाए, ये भी बहुत मुश्किल होती है।
और यहाँ पर कंपनी के बारे में 2011 के बारे में भी एक बार डिस्क्राइब किया जा रहा है कि जहाँ पर the contract to build five warship was signed with the company in 2011 before Reliance Group took over the Gujarat based shipyard. तो यहाँ पर देख सकते हैं ये एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है जो डिफेंस में ज़्यादातर यूज़ किया जाता है, वॉरशिप। तो इसको क्या होता है कि इसको बनाना, आप देखिए डिफेंस में हम किसी भी तरीके की कमी नहीं छोड़ सकते। जिस तरीके से यहाँ पर रिलायंस ने डिले किया तो गवर्नमेंट ने क्या कर दिया कि उसको कैंसिल ही कर दिया। तो ये एक डिफेंस जो चीज़ होती है हमें एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के लिए पहले से तैयारी करके रखनी होती है, क्योंकि हमारे सामने वाला जो दुश्मन है वो कब वार कर देगा या क्या कर देगा पता नहीं है। तो एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के लिए पहले से रखना है। तो मैं बोलूँगा रिलायंस की किसी भी ग्रुप की कंपनी में आपने ख़रीदा है तो बेचने की राय है, सेल करने की राय है, और आप सोच रहे हो किसी भी कंपनी को खरीद के कि आने वाले पाँच सालों में, दस सालों में कुछ ना कुछ हो जाएगा, तो हो तो जाएगा, लेकिन दो रुपये का शेयर वो हो सकता है कि ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो में दिखाई दे, बीस पैसे में आप लोगों को दिखाई दे, मतलब बिल्कुल ना के बराबर ही रह जाएगा ये कंपनी। अब अगर हमारी जो गवर्नमेंट है वो क्या फोकस कर रही है कि ज़्यादातर जो इक्विपमेंट है वो इंडिया में बने, मेड इन इंडिया। तो ये हमारे लिए, भारत देश के लिए भी अच्छा है और हमें क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा ज़्यादा इंपोर्ट नहीं करना पड़ेगा। और अगर हम इसी चीज़ में सबसे आगे अगर बढ़ जाते हैं तो हम एक्सपोर्ट करने के काबिल बन जाएंगे, जिससे क्या होगा, रेवेन्यू इंडिया में आना स्टार्ट हो जाएगी, जो हमारे भारत देश के लिए बहुत अच्छी बात रहेगी। और किसी भी चीज़ के लिए हमें दूसरे देश के सामने नहीं जाना पड़ेगा मांगने के लिए। तो मैं आपको इतना ही बोलूँगा, Anil ambani ग्रुप के किसी भी कंपनी में अगर आप निवेश करते हो तो सही से एनालाइज कर लो, स्टडी कर लो, प्रिपेयर कर लो, नहीं तो आप लोगों को नुकसान होने का ज़्यादा चांसेस रहेगा। लगभग दो साल पहले, दो साल पहले की बात अगर मैं आपको बताऊं तो रिलायंस के सारे ग्रुप के कंपनी को मैंने ख़रीदना छोड़ दिया था और लगभग सारे लोगों को बता भी दिया था। वीडियो भी मैंने आप लोगों को साफ साफ बताया था कि रिलायंस की पाँच कंपनी डूबने वाली है, छः कंपनी डूबने वाली है, दो कंपनी डूब भी गई है, सब कुछ मैंने आपको बताया था। और इस कंपनी के ऊपर सबसे ज़्यादा बर्डन इसी चीज़ का है कि डेट बहुत ज़्यादा है, लाखों करोड़ का डेट है। देखिए लाखों और करोड़ों का नहीं, लाखों करोड़ का डेट है, समझ रहे हैं ना। तो उतना ज़्यादा डेट है तो कंपनी के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है। तो मैं बोलूँगा सोच समझ के काम कीजिए, बाकी आपकी मर्जी। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो, अपना डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो अपना डीमैट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। देखिए अगर आपको फ्री में दिया जा रहा है बिल्कुल सही है, डीमैट अकाउंट के साथ साथ आप लोग को नॉलेज भी मिल जाएगा। वैसे भी इंट्राडे और यहाँ पर देखिए इंट्राडे फ्यूचर ऑप्शन जो भी करते हो जीरोधा और एंजल में बेस्ट होता है या इन्वेस्टमेंट के लिए, तो ये दोनों प्लेटफॉर्म अच्छा है। तो जहाँ भी आप डीमैट अकाउंट ओपन करो, यहाँ पर एक ग्रुप है जहाँ पर ये आपको बताते हैं क्या खरीदना है, नहीं खरीदना, क्या बेचना है, नहीं बेचना है, intraday, future option, short term, long term investment, ये सब आपको बताते हैं। तो डीमैट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, ग्रुप में ये लोग आपको ऐड करते हैं, केवल ट्वेंटी रुपीज़ आपसे लिया जाता है, वो भी इंट्राडे ट्रेड में जो हर जगह लगता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, यहाँ से जाके आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं।